तुम्हारा सब कुछ छीन लूंगी।
KGF Chapter2 का क्रेज इतना छाया हुआ है कि हर कोई इसकी तारीफ कर रहा है। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर नए रिकॉर्ड पे रिकॉर्ड बनाए जा रही है। साउथ इंडस्ट्री से लगातार हिट फिल्मों की वजह से लोग BollyWood इंडस्ट्री को गालियां देने लगे हैं। लोग कह रहे हैं कि BollyWood के पास सिर्फ एक ही काम बचा है कि ड्रग्स ले और साउथ की फिल्मों को कॉपी करे। वो सब तो ठीक है। टंडन ने हाल ही में रवीना टंडन ने BollyWood के बारे में कुछ ऐसा कहा जिसे सुनकर BollyWood वाले सदमे में चले जाएंगे। रवीना टंडन ने अपने एक इंटरव्यू में कहा कि साउथ की फिल्में भारतीय कल्चर और अपनी संस्कृति से जुड़ी होती है, जबकि हमारी इंडस्ट्री BollyWood वाले हॉलीवुड की नकल करने में व्यस्त है। रवीना टंडन ने कहा था कि नब्बे के दशक में जब तक मधुर संगीत और कहानियां नहीं आई थी तब तक लोग हॉलीवुड को कॉपी करने में लगे हुए थे। आगे रवीना टंडन ने कहा है कि कहीं ना कहीं हमारी फिल्मों से भारतीय संस्कृति गुम हो चुकी है। जब तक BollyWood में फिल्में चलती थी तब तक तो ठीक है, लेकिन जैसे ही फिल्में चलनी बंद हुई तो BollyWood वालों ने कंटेंट छोड़कर अश्लीलता पर काम करना शुरू कर दिया। रवीना ने आगे कहा है कि जब मैं साउथ में केजीएफ की शूटिंग करने के लिए जाती थी तो वहां पे मैंने देखा कि वो लोग कितने संस्कार और रीति रिवाजों से जुड़े हुए हैं और उनकी फिल्में इस तरह की कहानियों के इर्द गिर्द ही घूमती है। वो तुरंत ही ऑडियंस को अच्छी लग जाती है क्योंकि ऑडियंस इससे रिलेट कर पाती है और वो फिल्म ब्लॉकबस्टर हो जाती है। साउथ की फिल्म जैसे पुष्पा या फिर आरआरआर या फिर KGF Chapter 2, जिस तरह से ये फिल्में बॉक्स ऑफिस पर रिकॉर्ड पे रिकॉर्ड तोड़े जा रही है, ये सब देखकर BollyWood के कई सारे स्टार साउथ की सक्सेस देखकर जल रहे हैं। वहीं साउथ इंडस्ट्री की हाल ही में रिलीज हुई KGF Chapter 2 ने छह दिनों में बॉक्स ऑफिस पर छह सौ छिहत्तर करोड़ रुपए की कमाई की है, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। और उससे भी हैरानी वाली बात यह है कि इस फिल्म की सबसे ज्यादा कमाई इसके हिंदी डबिंग वर्जन से हुई है। वहीं साउथ की एक फिल्म में काम करने से रवीना टंडन की आंखें खुल गई है। उन्हें यह पता चल गया है कि BollyWood अभी साउथ से बहुत ज्यादा पीछे है। अगर ऐसे रीमेक बनाते रहे तो एक दिन BollyWood पूरी इंडस्ट्री से आउट हो जाएगा। रवीना के मुंह से इस तरह की बात सुनकर ये तो पक्का है कि BollyWood वालों को ये बात बुरी जरूर लगेगी। आप लोगों का इस पर क्या सोचना है comment बॉक्स में जरूर बताएं।